हेलो दोस्तों, कैसे हो? आशा करते हैं सभी लोग ज़बरदस्त मस्त होंगे और तैयारी आप लोगों की ज़बरदस्त चल रही होगी। तो इस वीडियो में reasoning के ट्वेंटी क्वेश्चन लिए हमने हैं, जो आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कितने क्वेश्चन लिए? ट्वेंटी क्वेश्चन लिए और सिलेक्टेड क्वेश्चन लिए। ये कहीं ना कहीं बार बार पूछे गए हैं या आगे पूछे जाएंगे। अगर आप लोग इनमें से किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला, वीडियो पूरा देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। UP police की वैकेंसी आने वाली, उसके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला। reasoning के छप्पन सत्तावन क्वेश्चन उत्तर प्रदेश पुलिस में आते हैं। वहीं बिहार पुलिस की वैकेंसी चल रही है, मध्य प्रदेश पुलिस की वैकेंसी चल रही है, दिल्ली पुलिस की आने वाली हैं। इससे पहले reasoning के नौ वीडियो अपलोड कर चुके हैं, अगर आप लोगों ने वो नहीं देखे तो ये दसवां पार्ट है, वो ज़रूर देख लें। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। हमारे चैनल पर एजुकेशनल कंटेंट आपको मिलता रहेगा और जो भी लेटेस्ट नौकरियां निकलती है सबसे पहले जानकारी दी जाती है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, पहला क्वेश्चन है दिए गए दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द अक्षर संख्या को चुनिए। तो यहाँ पर जो दिया गया है, दिया गया है डाकिया। डाकिया का संबंध पत्र से, उसी प्रकार से शिक्षक का संबंध किससे हो जाएगा? तो क्या है, डाकिया का संबंध किससे, पत्र से, उसी प्रकार से शिक्षक का संबंध किससे हो जाएगा? तो यहाँ पर डाकिया का काम होता है पत्र देना, यानी कि पत्र बांटना। उसी प्रकार से शिक्षक का, का क्या काम होता है? तो शिक्षक का काम होता है ज्ञान देना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला राइट आंसर हो जाएगा, शिक्षक का काम हो जाएगा ज्ञान देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो है। दूसरे में क्या है, क्वेश्चन नंबर दो है। दूसरे में क्या है, उदास, उदास जब उदास का रोना हो जाएगा, उसी प्रकार से नाराज का क्या हो जाएगा? तो ये ऑप्शन आपको दिए गए, ताली बजाना, दहाड़ना, आवाज़ निकालना, जो जोर से चिल्लाना। तो यार जब आदमी उदास होता तो क्या करता है, तो रोने लगता है। वहीं अगर आदमी नाराज़ हो जाएगा, नाराज़ होगा तो क्या कर, ताली बजाएगा? नहीं, ये कट हो जाएगा। दहाड़ेगा, दहाड़ता तो शेर, ये भी नहीं हो जाएगा। तो अब ऑप्शन दो बचे हैं, तो इनमें से जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जब व्यक्ति नाराज़ होता है तो क्या हो, होता है, जोर से चिल्लाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन है, दिया गया घड़ी की घंटे की सुई बहत्तर घंटों में कितने चक्कर पूरा करेगी? यानी कि जो घड़ी की घंटे के सुई, जो घंटे की सुई है वो बहत्तर घंटों में कितने चक्कर पूरा करेगी, ये बताना। तो एक घंटे मतलब बारह घंटे होते हैं, बारह घंटे में जो है घंटे की सुई एक चक्कर पूरा करती है। बारह जो है बारह घंटे में जो है पूरा एक चक्कर लगाती है। ये डायल होता है, इसका क्या होता है, एक यहाँ पर बारह होता है और यहाँ पर एक होता है, यानी कि ये पूरा चक्कर लगाती है। तो क्या होता है, एक चक्कर लगाती है बारह घंटों में। तो आप क्या करेंगे, बहत्तर हमारे पास है, बहत्तर घंटा, बहत्तर घंटे को हम अगर डिवाइड कर देंगे बात छंग बहत्तर, यानी कि ये कितने चक्कर लगाएगी, तो ये चक्कर लगाएगी छः चक्कर लगाएगी। तो इसमें पूछा गया था कि घड़ी की घंटे घड़ी घड़ी की घंटे की सुई बहत्तर घंटों में कितने चक्कर पूरा करेगी, तो ये छः चक्कर पूरा करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार है। चार है, ये बेन आर एक्स से क्वेश्चन आया है। बेन आर एक्स में इसमें क्या होता है, निम्नलिखित में से कौन सा आर एक्स सरीसृप, डायनासोर और कच्छप के बीच संबंध को सर्वोत्तम दर्शाता है। तो इसमें देख लेते हैं सबसे पहले तो यहाँ पर सरीसृप, तो सरीसृप होता है, सरीसृप के अंदर कौन आ जाएगा, तो डायनासोर होते हैं, ये डायनासोर हो जाएंगे। ये किसके अंतर्गत आ जाएंगे, ये डायनासोर हो गए, इसके अंदर आ जाएंगे, ये सरीसृप के अंतर्गत आ जाएंगे, सरीसृप के अंतर्गत। और बात की जाए यहाँ पर कच्छप, तो कच्छप इनसे अलग हो जाएगा। तो ये कुछ इस प्रकार से इनका डायग्राम बनेगा। तो हमारा कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वाला राइट आंसर हो जाएगा। कुछ इस प्रकार से डायग्राम बनेगा हमारा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच में क्या है, क्वेश्चन नंबर पाँच दिया गया है जो कि दर्पण से है। तो यहाँ पर दिया गया है यदि एक दर्पण एम एन रेखा पर रखा जाए तो दी गई उत्तर आकृतियों में से कौन सी आकृति प्रश्न आकृति का सही प्रतिबिंब होगी। तो यहाँ पर दर्पण दिया गया है, दर्पण प्रतिबिंब, तो यहाँ पर ये दर्पण इधर रखा गया है यहाँ पर। तो दर्पण में क्या होता है, ऊपर की चीज़ें नीचे हो जाती हैं, लेफ्ट की राइट हो जाती है, लेफ्ट की राइट, राइट की लेफ्ट चली जाती है। तो इसमें यहाँ पर रखा गया है तो ये आकृति पलटेगी तो ये कुछ ऊपर, ये वाली ऊपर चली जाएगी और ये वाली नीचे आ जाएगी। तो अब कुछ इस प्रकार से आकृति हमारी दिखाई देगी। तो सबसे पहले यहाँ पर देखें ऑप्शन कट कर लेते, ये वाली आकृति नहीं होगी और ये भी दो आकृति नहीं हो सकती हैं। और यहाँ पर जो आकृति ये वाली दी गई बी वाली, ये सेम है, ये भी नहीं हो सकती। आकृति पलटने के बाद कुछ इस प्रकार से ये वाली हमारी आकृति बनेगी। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला सही हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छः दिया गया है, दी गई उत्तर आकृतियों में से उस उत्तर आकृति को चुनिए जिसमें प्रश्न आकृति निहित है। यानी कि ये वाली जो आकृति है ये किसमें चार ऑप्शन में से इनमें से छिपी हुई है, तो ये बताना है। तो यहाँ पर देख लेते हैं किसमें छिपी हुई है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये वाला कुछ इतना पार्ट कटा हुआ है, तो इसमें ज़्यादा कटा ये नहीं हो सकता, इसमें भी नहीं हो सकता, इसमें भी नहीं। तो हमारा ये वाला पार्ट इसमें मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी वाला राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका क्या है, छठे का जो हमारा प्रश्न है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, डी वाला राइट आंसर हो जाएगा। तो हमारी डी वाली जो है आकृति इसमें छिपी हुई डी वाली में है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात है। सात है इसमें क्या, कौन सी प्रश्न आकृति प्रश्न आकृति के प्रतिरूप को पूरा करेगी। तो यानी कि यहाँ पर जो ये इतना पार्ट छुटा हुआ इसमें कौन सी आकृति इसे पूरा करेगी आएगी। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर देखेंगे हम, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर ये गोला बना है और चार जो है लाइनें निकली हुई हैं। तो इसमें ये वाली आकृति नहीं हो सकती, इसे कट कर देते हैं। और यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर कॉर्नर पे ये कुछ इस प्रकार से कट लगे हुए हैं, तो इसमें ये वाली आकृति जो हमें दी गई है डी वाली इसमें नहीं लगे, यहाँ पर ये कोने पर लगे होने चाहिए थे यहाँ पर।
तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से लगे होने चाहिए थे और जो कि इस वाली आकृति में नहीं लगे हैं। और तो ये वाली भी कट हो जाती है और इसमें ये वाली यहाँ पर पूरी होनी चाहिए थी इस प्रकार से, इसमें नहीं तो ये भी आकृति हमारी तीनों नहीं हो सकती। हमारा right answer option number B वाला सही हो जाएगा। तो सातवें का हमारा कौन सा आंसर सही हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सात का हमारा जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। सात का बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है। आठ है, इसमें आठ में हमें क्या देखना है तो देख सकते हो इसका संबंध कुछ इस प्रकार से, इसी का संबंध, इसका संबंध क्या होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो सी एफ बी जेड, तो यहाँ पर देख सकते हो ये सभी सी भी मिल रहा है और एफ भी मिल रहा है, बी भी मिल रहा है, जेड भी मिल रहा है। तो इसमें क्या किया गया है तो देख सकते हो ये वाली आकृति है, इसको सबसे पहले इन्होंने क्या किया, जेड को सबसे पहले लास्ट से जेड को लिखा, उसके बाद बी को लिख दिया, उसी प्रकार से एफ को लिख दिया, उसी प्रकार से सी को। तो इसका कुछ इस प्रकार से संबंध बन गया। इसी प्रकार से हम लास्ट वाली को देख लेते हैं। इसमें भी हम क्या करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो शुरुआत में डब्लू है तो डब्लू को लिख लेंगे, उसके बाद बी को, उसके बाद वाई को, उसके बाद क्या है एक्स को। तो हमारा किसमें ये आंसर दिया गया है डब्लू बी वाई एक्स, तो ये सी वाला हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ है, तो नौ में देख लेते क्या है। नौ में क्या है, यहाँ पर चार दिया है, सोलह दिया गया है, नौ दिया गया, यहाँ पर क्या आएगा। तो देख सकते हो अगर हम स्क्वायर करेंगे दो का तो दो दूनी यहाँ पर चार हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार होता है। फिर यहाँ पर चार का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर सोलह हो जाएगा। वहीं तीन का स्क्वायर करेंगे, तीन तीन नौ, अगर चार का करेंगे तो सोलह आना चाहिए, मगर ऑप्शन में कहीं भी सोलह नहीं दिया गया है। तो दूसरा लॉजिक देख लेते हैं, अगर हम चार की मल्टीप्लाई चार से करें तो हमारा सोलह आ जाएगा। उसी प्रकार से नौ की मल्टीप्लाई हम चार से करें तो हमारा छत्तीस आ जाएगा। तो यहाँ पर चार से मल्टीप्लाई हो रही है, ऑप्शन नंबर डी वाला राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर दस है। इसमें क्या दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द अक्षरों अक्षर संख्या युग्म को चुनिए। तो यहाँ पर विषम शब्द हमें चुनना है। यहाँ पर बोल्ट दिया गया है, वाट, एम्पियर और किलोग्राम। तो सबसे पहले देख लेते हैं बोल्ट और वाट और एम्पियर, ये क्या है, विद्युत धारा मापने के जो हैं, ये इनसे क्या है, विद्युत के मात्रक हैं। तीनों दिए गए हैं, तीनों विद्युत के मात्रक दिए गए हैं। किलोग्राम ये क्या होता है, इसे वजन का मात्रक है, वजन, वजन को हम जो है नापते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा विषम हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, किलोग्राम वाला, जो कि बाकी सभी जो हैं विद्युत के मात्रक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ग्यारह है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या है, तो इनमें से सब में विषम हमें देखना कौन सा है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे जेड, जेड आता है हमारा छब्बीस नंबर पर, वहीं एस उन्नीस नंबर पर आता है और वहीं बात कर लेते हैं यल, यल बारह नंबर पर आता है, वहीं ई पाँच नंबर पर आता है। तो अगर आप लोग इनमें रिलेशन चेक करोगे तो इनके सभी के कोड आपको पता होने चाहिए। इससे अगर हम सात माइनस करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, उन्नीस आ जाएगा। इसी में से हम सात माइनस करेंगे तो हमारा बारह आ जाएगा। अब इस बारह में से अगर हम बारह में से अगर सात माइनस करेंगे तो पाँच आ जाएगा। तो इसी प्रकार से अगर हम सब में चेक करेंगे, इसमें भी चेक करेंगे, इसमें भी चेक करेंगे, तो सब में से क्या है, सात सात माइनस हो रहा है। जबकि इसमें अगर हम देखेंगे लास्ट वाले ऑप्शन में, डी वाले में, तो डब्लू का कितना होता है, तेईस, और उसी प्रकार से आई नौ पर होता है, सॉरी यहाँ पर आई नौ नंबर पर आता है, पी सोलह पर आता है, उसी प्रकार से बी कितने पर आता है, दो नंबर पर। तो यहाँ पर आप लोग अगर इनको माइनस करोगे तो इसमें काफ़ी अंतर आ रहा है, चौदह का अंतर आ रहा है इसमें है। और इसी प्रकार से यहाँ पर देखोगे देखोगे तो यहाँ पर इसका जो है सात माइनस नहीं हो रहा, तो हमारा यही सबसे भिन्न हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह में क्या है, तो क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं बारह। बारह में देख सकते हो यहाँ पर क्या देख, सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं क्या चल रहा है। तो सम विषम वाला कोई लॉजिक नहीं, यहाँ पर बारह का स्क्वायर हो रहा है, यहाँ पर छः का स्क्वायर हो रहा है, यहाँ पर पाँच का स्क्वायर हो रहा है, यहाँ पर जो अठहत्तर किसी का स्क्वायर नहीं है, तो ये वाला हमारा राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह में क्या दिया गया, दिए गए उत्तरों में से कौन सा उत्तर निम्नलिखित शब्दों का सार्थक क्रम होगा। तो सार्थक क्रम में सबसे हमें लगाना यहाँ पर शरीर के अंक दिए गए, अंग दिए गए हैं, तो सबसे पहले हमारा क्या आ जाएगा इसमें, माथा आएगा, तो पाँच नंबर पर माथा आएगा। उसके बाद हमारी क्या आ जाएंगी, आंखें आएंगी, दो नंबर पर आंखें आ जाएंगी। उसके बाद आंखों के बाद हमारा क्या आएगा, आंखों के बाद कान आ जाएंगे चार नंबर पर। उसके बाद क्या है, कान के बाद हमारे क्या आ जाएगा, कान के बाद हमारी यहाँ पर आ जाएगा नाक आ जाएगी, नाक आ जाएगी तीन नंबर पर। उसके बाद हमारा ओष्ठ आ जाएगा, तो ये एक नंबर। तो ये हमें किस में दिया गया है, तो हमारा जो राइट आंसर आ जा हो जाएगा, तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है सी वाला सही हो जाएगा। पहले पाँचवें नंबर पर हमारा माथा आ जाएगा और सबसे ऊपर, उसके बाद नीचे दो नंबर पर आंखें, उसके बाद चौथे नंबर पर हमारा क्या आ जाएंगे कान, और तीन नंबर पर नाक, और लास्ट में हमारे होंठ आ जाएंगे। तो ये सार्थक क्रम होता है इन्हें लगाने का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह में क्या दिया गया, चौदह दिया गया है एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें से एक दो एक दो पद लुप्त हैं, दिए गए दिए विकल्प में से वह सही विकल्प चुने जो अनुक्रम को पूरा करेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं, सी का कोड तीन होता, वहीं आई का कोड नौ होता है, एन का कोड चौदह होता है। वहीं बात कर लेते हैं आर का कोड अठारह होता है, वहीं बात कर लेते हैं यू का कोड इक्कीस होता है। आप सबसे पहले इसमें देख लेते हैं प्लस कितना हो रहा है, तो यहाँ पर संख्या आगे बढ़ रही, तो तो यहाँ पर देख सकते हो पाँच प्लस हुआ, अगर हम छः प्लस हुआ, सॉरी गाइज, अगर हम यहाँ पर देख सकते हो अगर तीन में अगर छः मिला देंगे तो नौ आ जाएगा, और नौ में अगर हम कितना अगर पाँच मिला देंगे तो हमारा चौदह आ जाएगा, चौदह में अगर हम चार मिला देंगे तो अठारह हो जाएगा। उसी प्रकार से अठारह, तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर जो है प्लस हो रहा, कम होके प्लस हो रहा, पहले पाँच प्लस हुआ, फिर चार हुआ, फिर सॉरी गाइज यहाँ पर क्या हुआ, पहले छः प्लस हुआ, उसके बाद क्या हुआ, छः के बाद यहाँ पर पाँच प्लस हुआ, उसके बाद अब चार प्लस हुआ, उसके बाद अब क्या हुआ, यहाँ पर देख सकते हो तीन प्लस होगा, यानी कि अठारह तीन प्लस हुआ और इक्कीस, यू इक्कीस पर हो आ रहा, अब दो प्लस होगा, इक्कीस में दो अगर हम मिला देंगे तो यहाँ पर डब्लू हो जाएगा, डब्लू तेईस नंबर पर आता है, तो यहाँ पर हमारा ए वाला राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि तो चौदह में देख सकते हो यहाँ पर क्या चल रहा है। तो यहाँ पर क्या हुआ, सबसे पहले छः प्लस हुआ, फिर पाँच प्लस हुआ, उसके बाद चार प्लस हुआ, उसके बाद क्या तीन प्लस हुआ, अब उसके बाद लास्ट में हमारा दो प्लस हुआ। जब इक्कीस में अगर हम दो प्लस कर देंगे तो डब्लू हमारा तेईस नंबर पर आ जाएगा, जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है सबसे शुरुआत में पाँच प्लस हुआ, फिर माइनस होकर चार प्लस हुआ, इसी प्रकार से प्लस हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह दिया गया है, पंद्रह में दिया गया, दिए गए विकल्पों में से ऐसा शब्द चुनिए जो शब्द में दिए गए अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हो जो यहाँ पर ये बियर है दिया गया, डब्ल्यू ई ई ए आर ये वाला भी बनाया जा सकता है, तो बी वाला बनाया जा सकता है, ये वाला भी बनाया जा सकता है, ईयर भी बनाया जा सकता है, मगर डी वाला नहीं बनाया जा सकता। क्यों नहीं बनाया जा सकता? इसमें कहीं भी जे नहीं है और इसमें जे दिया गया है, तो हमारा right answer option number D वाला सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दिया गया है सोलह, सोलह में क्या है, यदि यहाँ पर क्वेश्चन को इस क्वेश्चन को छप्पन इक्कीस तैंतालीस और उनासी लिखा जाता है, कोड में लिखा जाता है, तो आप यहाँ पर दिया गया है क्वींस को, क्वींस को किस कोड में लिखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं, यहाँ पर इन्होंने कोड दिया है और ये वाले लेटर यहाँ पर जो दिए गए हैं ये यहाँ पर ही निकाल दिए, तो अब इनका कोड इसी में से हम देख लेते हैं। तो कोड भाषा में लिखा गया, तो यहाँ पर क्यू का कोड यहाँ पर देख सकते हो, क्यू का कोड कितना दिया गया है, पाँच दिया गया है। उसी प्रकार से यू का कोड छः दिया गया है, उसी प्रकार से ई का कोड दिया गया है, ई का कोड दो दिया गया, तो यहाँ पर डबल ई दो दिया गया, तो डबल ई है तो डबल दो हो जाएंगे। एन का कोड देख सकते हो लास्ट में नौ दिया गया है, तो नौ देख लेते हैं। और यस का कोड यहाँ पर देख सकते हो चौथे नंबर पर वन दिया गया है, तो छप्पन बाईस इक्यानवे किस में दिया गया, ऑप्शन नंबर हमें ए में दिया गया, जो कि हमारा यही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह में क्या है, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सी का कोड तीन होता है, यहाँ पर चौबीस हो गया केट, डॉग छब्बीस हो गया, टाइगर यहाँ पर क्या होगा? तो इसी प्रकार से सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं, ए बी सी डी के कोड आपको याद ही होना चाहिए। सी का तीन होता है, ए का एक होता है, टी का बीस होता है। अगर इन सभी को आप प्लस करोगे तो हमारा कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा। उसी प्रकार से डॉग को दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हो ओ कितने नंबर पर आता है, ओ पंद्रह नंबर पर आता है, डी चार नंबर पर आता है, उसी प्रकार से यहाँ पर जी छः नंबर पर आता है। तो यहाँ पर अगर इनको ऐड करोगे तो यहाँ पर देख लेते हैं डॉग का, यहाँ पर देख सकते हो जी सात नंबर पर आता है, ओ पंद्रह नंबर पर आता है, ओ पंद्रह नंबर पर आता है, उसी प्रकार से डी चार नंबर पर आता है, डी चार नंबर पर। अगर आप इन सभी को जोड़ोगे उन्नीस और सात प्लस ये छब्बीस आ जाएगा। अब हम टाइगर को इसी प्रकार से जोड़ लेते हैं तो हमारा क्या कितना आ जाएगा, तो यहाँ पर टाइगर को देख लेते हैं। टाइगर सबसे पहले टी का कोड बीस होता है, उसी प्रकार से देख लेते हैं आई का कोड नौ होता है, उसी प्रकार से जी का कोड सात होता है, उसी प्रकार से ई का कोड पाँच होता है, उसी प्रकार से उसी प्रकार से आर का कोड अठारह होता है। अगर हम इन सभी को प्लस करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, जो है फिफ्टी नाइन आ जाएगा, यानी कि उनसठ आ जाएगा। उनसठ किस में दिया गया, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया, यही राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देख लेते हैं। अठारह में डायरेक्शन से इसमें कहा गया है हरी पूरब की की ओर मुख करके खड़ा है, वह अपने दाएँ मुड़कर पचास किलोमीटर चलता है, फिर वह अपने बाएँ मुड़कर पचास किलोमीटर चलता है, इसके बाद वह अपने दाएँ मुड़कर पचास किलोमीटर चलता है, फिर से वह अपने दाएँ ओर मुड़कर सौ किलोमीटर चलता है। इस प्रकार वह अपने प्रारंभिक स्थल से किस दिशा में होगा, तो किस दिशा में होगा, तो प्रारंभिक स्थल से। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं हरी पूरब की ओर। सबसे पहले नॉर्थ हम ऊपर मानते हैं और दक्षिण नीचे मानते हैं, और ईस्ट अपने जो है किस साइड में मानेंगे, हम राइट हैंड पर मानेंगे, और जो है वेस्ट यानी पश्चिम हम हम लेफ्ट हैंड हैंड की तरफ मानते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर कहा कि हरी जो है पूरब की ओर मुख करके खड़ा, यानी कि ईस्ट की ओर तरफ खड़ा है, वह अपने जो है ये मान लेते हैं इस साइड में ये खड़ा है, तो इस साइड में पूरब की ओर खड़ा है। अब उसने कहा है, कहा कि वह अपने वह अपने दाएँ मुड़कर, दाएँ अब इस साइड में खड़ा तो ये दायां इस साइड में हो जाएगा, दाएँ मुड़कर क्या करता है, तो यहाँ पर दाएँ मुड़ा और पचास किलोमीटर चला, पचास किलोमीटर चल गया, पचास किलोमीटर चला चलता है, फिर वह अपने बाएँ मुड़ा, अब इसका बाएँ की साइड में हो जाएगा तो इसका बायां इस साइड में हो जाएगा, कुछ इस साइड में ये बायां इसका हो जाएगा, बायां इस साइड में हो जाएगा। तो देख सकते हो ये बाएँ साइड में चला, फिर पचास किलोमीटर चल गया, पचास किलोमीटर बाएँ साइड में चलता है, इसके बाद वह फिर दाएँ मुड़ता है। तो अब क्या हुआ, फिर दाएँ मुड़ा, ये दाएँ मुड़ा पचास किलोमीटर चला, पचास पचास किलोमीटर चलता है, फिर वह अपने दाएँ मुड़ता है। अब इसका क्या होगा, तो देख सकते हो अब दोबारा ये दाहिने मुड़ेगा, तो अब जब दोबारा दाहिने दाहिने मुड़ेगा तो कुछ इस साइड में चलेगा, और कितना ये चला, सौ किलोमीटर चलता है।
अब 100 किलोमीटर चलता है, इस समय वह अपने प्रारंभिक स्थल से किस दिशा में होगा? तो आपसे किस दिशा में होगा, यानी कि इस दिशा से पूछा किस दिशा में है, तो ये नॉर्थ यानी कि दक्षिण, ये इधर साउथ दक्षिण में होगा। ये अगर आपसे पूछा जाता किस दिशा में है, तो किस दिशा में है, तो ये पश्चिम की ओर हो जाता। तो इसमें पूछा है प्रारंभिक स्थल से किस दिशा में, तो दक्षिण की दिशा में है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला सही हो जाएगा, दक्षिण राइट हो जाएगा। काफ़ी लोग इसमें क्या करेंगे, पश्चिम में लगाएंगे क्योंकि पश्चिम साइड में वो गया है, तो वो ये नहीं पूछा गया है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दिया गया है जो को जो कि दिया गया है, इसमें दी दी गई आकृतियों में कितने त्रिभुज हैं, तो इसमें त्रिभुज आपको बताना है। तो त्रिभुज आप काउंट करें, आप लोगों को अगर ट्रिक पता होगी त्रिभुज काउंट करने की तो आप लोग इसमें बताएंगे कितने त्रिभुज हैं। तो ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कि इसमें कितने त्रिभुज हैं, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप लोग बताएं। तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए हमने छोड़ दिया है, इसमें आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कितने त्रिभुज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन बीसवां देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लास्ट में जो बीसवां क्वेश्चन है, इसमें हमें जो संख्याएं दो लुप्त दी गई हैं यहाँ पर, ये हमें बताना है इनमें कौन सी संख्या आएंगी। तो लुप्त संख्या, तो सबसे पहले इसमें क्या चल रहा है, यहाँ पर जोड़ घटाना माइनस वाइनस कुछ नहीं चल रहा है, ना ही स्क्वायर चल रहा है, ना ही गुणा, कुछ नहीं चल रहा है। तो इसमें सबसे पहले देखेंगे जो हम अपने विकर्णात यानी कि जो हमारे विकर्ण है, तो उनमें देख सकते हो एक दूसरे के सामने संख्या आ रही है इस प्रकार से। तो इसके सामने चार के सामने चार आ रही, दो के सामने दो आ रही है। उसी प्रकार से अगर इसमें हम चेक करेंगे तो उसी प्रकार से यहाँ पर देख सकते हो छः के सामने यहाँ पर क्या आ जाएगी, छः संख्या आ जाएगी, तो छः के सामने छः आ जाएगी। इसी प्रकार दो के सामने क्या दो, यहाँ पर दो आ जाएगी। अब हमारा यहाँ पर जो छः और दो हो जाएगा, छः और दो ये किस में दिया गया है, छः और दो, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला सही हो जाएगा। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। तो देख सकते हो यहाँ पर इनमें से जो आपका right answer option number B हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर विकर्ण जो है, जो संख्या सामने आई है वही संख्या आएगी। तो इसका जो right answer option number B. आशा करते हैं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। अगर आप लोगों का कोई डाउट वगैरह है या क्वेश्चन वगैरह तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और आप लोगों के लिए ये क्वेश्चन हमने दिया, इसमें आपको त्रिभुज बताना कितने हैं। तो आठ क्वेश्चन, आठ नौ पार्ट इससे पहले reasoning के अपलोड हैं, वो आप लोग देख लें। लास्ट में एंड स्क्रीन और आई बटन पर वो सभी लिंक मिल जाएगी उन क्वेश्चनों की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाएं। Thank you guys.